वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि संप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। मंगलम भगवान विष्णु। जय महाकाल, जय महादेव, जय श्री राम, जय हनुमान। ओम नमः शिवाय। तुला राशि वालों, Aaj Ka Tula Rashifal ज्योतिष गणना के अनुसार तुला राशि के स्त्री पुरुष आज उत्तराषाढ़ा नक्षत्र वरियान योग में आपकी राशि तुला पर सूर्य और बृहस्पति का प्रभाव होगा, राहु की छाया होगी, चंद्रमा शनि बुध की दृष्टि होगी। भाग्य सौभाग्य उन्नति तरक्की ग्रहों की दशा आपकी स्थिति को सुंदर बनाएगा। आज ग्रहों की ऐसी स्थिति आपके जीवन पर बहुत प्रभाव डालेगा, क्योंकि आज सूर्य और बृहस्पति का प्रभाव है। आपकी कुंडली में सूर्य और बृहस्पति इस समय शुभ है, क्योंकि चंद्रमा बृहस्पति के साथ गोचर कर रहा है और शुक्र पर बुध का प्रभाव है। ऐसे में आज भाग्य आपका साथ देगा। आज कठोर परिश्रम से आप अपने कर्म से अपने भाग्य को बदलेंगे। सच में अगर आप थोड़ा सा मेहनत कर लें तो आज आपके जीवन में बड़ा लाभ का योग बन रहा है। संपत्ति उन्नति सुख समृद्धि के लिए आज का दिन शुभ है, क्योंकि तुला राशि वालों ज्योतिष गणना के अनुसार जब उत्तराषाढ़ा नक्षत्र वरियान योग आता है तो सूर्य और बृहस्पति का प्रभाव आपके भाग्य को चमकाता है। आपके जीवन में लाभ ही लाभ प्राप्त होता है। ऐसे समय में वरियान योग में राहु की छाया आपकी राशि तुला पर शुभ होती है। इस समय राहु मंगल के साथ गोचर कर रहा है। आपकी कुंडली को देखें तो आज आपके जीवन में बड़ा बदलाव आने वाला है। आज आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस आपको सफलता और कामयाबी देगा। व्यर्थ का चिंता और तनाव दूर होगा। चिंता के बादल छटेंगे। भाग्यशाली दिन भाग्य का साथ सुख समृद्धि देगा। आज अपने मेहनत से आप बड़ा लाभ कमाएँगे। इस समय आपके भाग्य स्थान पर बुध का प्रभाव है। बुध आपके भाग्य का स्वामी है, जो सुख स्थान में चंद्रमा बृहस्पति शनि के साथ बैठा है। तुला राशि वालों, आज आपकी कुंडली में ग्रहों की स्थिति कुछ इस प्रकार है। आज आपके सुख भाव में चार ग्रह एक साथ गोचर कर रहे हैं। बृहस्पति, चंद्रमा, शनि और बुध, ये चार ग्रह आपके सुख स्थान में गोचर कर रहे हैं, जबकि केतु का गोचर आपकी राशि तुला के द्वितीय भाव में है। सूर्य और शुक्र आपकी राशि तुला के पंचम भाव में गोचर कर रहे हैं। तुला राशि वालों, जब भी बृहस्पति के साथ चंद्रमा आता है तो आपकी किस्मत चमकती है, क्योंकि बृहस्पति के मित्र ग्रह सूर्य चंद्रमा मंगल हैं। सूर्य जो शुक्र के साथ पंचम भाव में है, वहीं चंद्रमा बृहस्पति के साथ योग बना रहा है, मंगल राहु के साथ बैठा है। आज आपकी कुंडली में चार ग्रहों का एक साथ सुख स्थान में मिलन होना आपके जीवन में कुछ बड़े परिवर्तन की ओर इशारा कर रहा है। आपके भाग्य में बड़ा सुख और धन बढ़ने वाला है। किस्मत का साथ मिलेगा, तरक्की होगी, उन्नति होगी। ये समय अत्यंत शुभ है। उत्साहित होकर अपने काम को करने वाला समय जो नौकरी व्यापार में बड़ा लाभ देगा। आज आपके कार्य क्षेत्र में उन्नति होगी, सफलता का योग है। जीवन साथी से प्यार मिलेगा, सुख की अनुभूति होगी, मन में शांति होगी, भाग्य अच्छा होगा, जीवन खुशी देगा, नया काम बड़ा लाभकारी योग बनाएगा। आज आप बुद्धिमान, संसारिक सुखों का भोग करने वाला, अपने कार्य में निपुण, इच्छित सफलता प्राप्त करने वाला, अत्यंत ही कर्मयोगी, भाग्य में धन संपत्ति सुख और अपने हाथों से अपने काम को उन्नति के तरफ ले जाने वाला ऐसा योग तुला राशि वालों सब आपकी कुंडली को देखकर ऐसा लगता है। राहु और मंगल जो अष्टम भाव में बैठा है, राहु के मित्र ग्रह बुध, शुक्र और शनि हैं, उसमें बुध और शनि का गोचर सुख स्थान में हो रहा है, जबकि शुक्र सूर्य के साथ गोचर कर रहा है। आपकी कुंडली का द्वितीय भाव, चतुर्थ भाव, पंचम भाव और अष्टम भाव आपका भाग्य स्थान जिस पर बुध की दृष्टि है और आपके लाभ स्थान जहां सूर्य का दृष्टि है, कर्म स्थान पर चंद्रमा की दृष्टि है। ग्रहों का ऐसा योग आपकी कुंडली में ग्रहों का ऐसा प्रभाव आपके समय को शुभ बना रहा है। ऐसे में नौकरी व्यापार में लाभ होगा, पढ़ाई लिखाई में आप बहुत तरक्की करेंगे, कोई बड़ी सफलता कामयाबी मिलेगी। आज खुशियों से भरा भाग्यशाली दिन होगा। तो तुला राशि वालों, 9 मार्च मंगलवार का दिन, फागुन माह कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि, उत्तराषाढ़ा नक्षत्र, वरियान योग, सूर्य और बृहस्पति का प्रभाव, राहु की छाया, चंद्रमा शनि, बुध की दृष्टि।
आज आपके लिए शुभ मुहूर्त सुबह छह बजकर सत्रह मिनट से तीन बजकर सत्रह मिनट तक। शुभ मुहूर्त में आपके हाथों से अच्छे काम होंगे। शुभ मुहूर्त में भाग्य को चमकाने वाला योग बनेगा। शुभ मुहूर्त में ही सूर्य और बृहस्पति का प्रभाव आपके भाग्य को चमकाएगा। तो छह बजकर सत्रह मिनट पर आपके लिए शुभ मुहूर्त बनेगा। दिन की शुरुआत शानदार होगी, अच्छी होगी, परम सुख का अनुभव होगा, मन में खुशी होगी, तन में संतुष्टि होगी। ग्रहों की दशा आपके जीवन में सुख समृद्धि और धन का योग लेकर आया है। तुला राशि वालों, आज राहु काल तीन बजकर उनतीस मिनट से चार बजकर संतावन मिनट तक। राहु काल के दौरान किसी भी शुभ काम का श्री गणेश ना करें। राहु काल के दौरान किसी भी शुभ काम को बिल्कुल ना करें। आज राहु काल के बाद त्रिपुष्कर योग बनेगा, जो आठ बजकर बयालीस मिनट तक होगा। त्रिपुष्कर योग में आपके हाथों से अच्छे काम होंगे। त्रिपुष्कर योग में चंद्रमा शनि बुध की दृष्टि होगी, जो आपके जीवन में सुख देगा, आपके जीवन में उत्साह और उमंग को बढ़ाएगा। आज आपके वैवाहिक जीवन में प्यार बढ़ेगा, रोमांस बढ़ेगा, सुख बढ़ेगा, आपके जीवन की मुसीबत और बाधा खत्म होगी, कार्य क्षेत्र में उन्नति होगी, आपके जीवन में धन वैभव का सुख मिलेगा, सभी संकट और कष्ट दूर होंगे। आज उत्तराषाढ़ा नक्षत्र वरियान योग में जब आपकी राशि तुला पर सूर्य और बृहस्पति का प्रभाव होगा। एकादशी तिथि है, कृष्ण पक्ष का समय है, मंगलवार का दिन है, तो दिन की शुरुआत उत्तर दिशा की तरफ से ना करें। आपके लिए लक्की कलर नीला होगा, आपके लिए लक्की नंबर सिक्स होगा। तो तुला राशि वालों के लिए 9 मार्च मंगलवार का दिन, फागुन माह कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि, उत्तराषाढ़ा नक्षत्र, वरियान योग, सूर्य और बृहस्पति का प्रभाव, राहु की छाया, चंद्रमा शनि बुध की दृष्टि, भाग्य सौभाग्य त्रिपुष्कर योग में शाम सात बजे के बाद आपके लिए बड़ा लाभकारी योग बनेगा, जो आपकी किस्मत को बदलेगा, आपके भाग्य को बदलेगा। तुला राशि वालों, कर्म से इंसान सफलता प्राप्त करता है, कर्म से इंसान धन प्राप्त करता है, कर्म से इंसान जीवन का सुख पाता है। तो आप अपने कर्म को करते जाएं, आपके जीवन में धन, वैभव और सुख बढ़ता चला जाएगा। आज आप पराक्रमी बनेंगे, तेजस्वी बनेंगे। तो तुला राशि वालों, ग्रहों पर आधारित अपने राशिफल के लिए राशिफल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट बॉक्स में किसी भी देवी देवता का नाम लिखें। भाग्य सौभाग्य चमक रहा है, भाग्य के सितारे बुलंद हैं। तुला राशि वालों के लिए 9 मार्च मंगलवार का दिन, फागुन माह कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि, उत्तराषाढ़ा नक्षत्र वरियान योग में सूर्य और बृहस्पति का प्रभाव, राहु की छाया, चंद्रमा शनि, बुध की दृष्टि जीवन में सुख देगा, धन देगा, मान सम्मान देगा, प्यार, पैसा, परिवार, हर जगह भाग्य आपका साथ देगा। खुशियों से भरा भाग्यशाली दिन होगा, उम्मीद से ज़्यादा लाभ होगा। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे इसी राशिफल कार्यक्रम में। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दें। आपका दिन शुभ हो। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि संप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। मंगलम भगवान विष्णु। जय महाकाल, जय महादेव, जय श्री राम, जय हनुमान। संकट से रक्षा करो हे महावीर हनुमान, संकट मोचन कृपा निधान। जय हनुमान, जय जय हनुमान, जय श्री राम, जय हनुमान।